ये सबसे बड़ी बात है भाई साहब। किसी भी दफ्तर में जाओगे सबसे पहले ये वाला काम होता है भाई साहब। नहीं तो बुधवार को आना, वीरवार को आना, बुधवार को आना, वीरवार को आना, वो बुधवार वीरवार आते ही नहीं जितनी देर नोट नहीं उस फाइल में पकड़ा दिए जाते। भाई साहब हमने एक तरीका निकाला, आते ही सबसे पहला फैसला किया Punjab में, एक व्हाट्सएप नंबर जारी कर दिया एंटी करप्शन मूवमेंट चला के कि एक व्हाट्सएप नंबर है, जब आप दफ्तरों में जाओगे Punjab में, कोई बाबू आपसे रिश्वत मांगे, किसी काम को करने की कमीशन मांगे, मना मत करना, अपनी जेब में हाथ डालना, नोट नहीं निकालना, फोन निकालना, थोड़ी सी वीडियो बना के या फोटो खींच के हमको भेज देना, उसके बाद हमारा काम है उसको जेल में डालना। 400 बंदा जेल में अभी, 400, हर रोज 2-3 की एवरेज है भाई साहब। अब कम हो रहे हैं क्योंकि डर गए। कैसे कैसे तरीके इनके, लाजवाब तरीके लूटने के। अरविंद जी एक तहसीलदार पकड़ा हमने, उसके बारे में हमें पता चल गया वो पैसे ले रहा लेता है। हमने सीसीटीवी कैमरे लगाए, कोई पैसा नहीं लिया उसने, 2 दिन 3 दिन देखा कोई पैसा नहीं लिया। हमने चेक किया यार पैसे कब लेता है, कहते जी लेता है। तो हमने चेक किया यार तो लेता नहीं। फिर हमने उसके घर पे कैमरा लगाया कि शायद ये घर पे ना बुलाता हो सबको, घर पे भी कोई नहीं आया जी। बड़ा हो गया यार, क्या करें यार, पैसे तो लेता है, पकड़े कैसे इसको। तो हमें थोड़ा सा शक हुआ। असल में वो क्या करता था, वो जिस रजिस्ट्री के लिए उसको पैसे नहीं मिले होते थे उसकी 4 लाइनें पढ़कर ही कह देता ये रजिस्ट्री नहीं हो सकती, वापस कर देता था। और कह रहा, साथ में उसका आदमी खड़ा होता था, वो कहता था फलां फलां वसीका नवीस के पास जाओ, वो लिखता है असली रजिस्ट्री। वो वसीका नवीस के पास जाता था, वो कहता था गलत लिखवा रखी है, सही करनी है ठीक है, नहीं तो हो नहीं सकेगी, इतने पैसे लगेंगे। वो पैसे ले लेता था और उसके बाद वो रजिस्ट्री लिखता था ना, पहली 4 लाइनों में ही ये भी लिख देता था कि पैसे ले लिए। हाँ, बकबा बा रकबा बा हकूम बा रकम बा वसूल। भाई साहब तब जाके पकड़ा भाई साहब उसको, वसीका नवीस को भी पकड़ा। हमें तो पता ही नहीं चलने देते, कैसे कैसे तरीके निकाल रखे इन्होंने करप्शन करने के। तो राजस्थान को भी भ्रष्टाचार मुक्त किया जाएगा दिल्ली और Punjab की।
बाकी कर्मचारियों के लिए, कर्मचारी वर्ग के लिए गारंटी, इसकी सबसे बड़ी एग्जांपल Punjab है। हमारे Punjab में कर्मचारी सरकारी नौकरियां तो दी नहीं गई, कॉन्ट्रैक्ट पे या कच्चे, बस वो धरने लगाते थे, टैंकियों पर चढ़ते थे, कोई उनको तनख्वाह पांच पांच हजार, छह छह हजार, सात सात हजार रुपया तनख्वाह, कच्चे अध्यापक। हमने कहा यार कच्चे तो घरों का रिवाज भी खत्म हो गया, अध्यापक कच्चे क्या होते हैं। हमने बारह हजार सात सौ दस अध्यापकों को उनके नाम नाम के आगे से कच्चा शब्द हटाकर उनकी तनख्वाहों में तीन तीन गुना वृद्धि करके अट्ठावन साल की उम्र तक उनको कोई हटा नहीं सकेगा और हर साल उनकी पेंशन भी, अपना तनख्वाह भी बढ़ेगी और भत्ते भी मिलेंगे। और पैंतीस हजार मुलाजिम हैं, हम अब तक अट्ठाईस हजार से ज्यादा को हम पक्के कर चुके हैं, कॉन्ट्रैक्ट पे नहीं है, अब वो सरकार का हिस्सा है, सरकार के लिए काम करते हैं। और खुशी की बात यह है, आने वाले दो दिनों में आठ तारीख को और नौ तारीख को हम 600 से ज्यादा, 700 के लगभग, 700 के लगभग पटवारी और 560 पुलिस में सब इंस्पेक्टर। आठ तारीख को पटवारी, नौ तारीख को पुलिस के सब इंस्पेक्टर। ये इसी तीन दिनों में 1200 से ज्यादा नौकरियां इन तीन दिनों में हम दे दे देंगे, अगले आने वाले तीन दिनों। और एक, एक आदमी मुझे मिला, मैं कहीं गांव में गया, वो दूध का काम करता था, दूध बेचने का काम करता था। उसने कहा जी मैं एक बात आपको बतानी चाहता हूं। मैंने कहा क्या? कहते जी मैं दूध बेचने का काम करता हूं, मेरे जो ग्राहक हैं वो कभी तीन महीने में मेरे पैसे देते थे, कभी चार महीने में पैसे देते थे। अचानक क्या हुआ कि वो जब आपकी सरकार आई उससे कुछ महीने बाद वो हर महीने पैसे देने लगे मुझे दूध के। मैंने कहा भी आप तो तीन तीन महीने मेरे पैसे नहीं देते थे, अब हर महीने पैसे कैसे देते हो? वो कहते जी कि आम आदमी पार्टी की सरकार ने बिजली का बिल जीरो कर दिया, हमें पांच सात हजार रुपया महीना बिल आता था, वो बचने लगा है, हम लोग आपका पैसा देने लगे। जो कहां कहां तक ये पैसा काम आता है भाई साहब। तो कर्मचारियों के लिए खास गारंटी कि उनको पक्का भी करेंगे, तनख्वाहें भी बढ़ाएंगे और सरकार में उनकी उन्नति तरक्की भी होगी। अभी हमने, हम रोज Punjab में हर महीने में तीन चार बार हम, मुझे जाना पड़ता है नियुक्ति पत्र बांटने के लिए, कभी कभी किसी डिपार्टमेंट के, कभी। एक लड़का आया, वो कह रहा जी इसी सरकार में इसी साल में ये मेरी तीसरी नौकरी है। मैंने कहा तीन नौकरियां कैसे? वो उन्होंने बताया अफसरों ने कि जी पहले इसने क्लर्क का एग्जाम दिया, उसमें मेरिट में आ गया तो ये क्लर्क बन गया, आपसे आप आपके हाथों से क्लर्क का इसने नियुक्ति पत्र लिया था। उसके बाद इसने पढ़ाई की, हेड क्लर्क का पेपर दिया, वो भी पास कर गया, आपके हाथों से ये हेड क्लर्क का ले गया था। उसके बाद इसने पढ़ाई की, अब ये एसडीओ बन गया, बिजली बोर्ड के में लगेगा। आज एसडीओ का नियुक्ति पत्र लेने आया है। एक साल में तीन तीन मौके मिल रहे हैं भाई साहब, जहां सत्तर साल में एक भी नहीं मिलता था। तो ये गारंटी तो हमारी, हम काम करके आए हैं दिल्ली में। दिल्ली में लाखों, दस से बारह लाख युवाओं को नौकरी जेड़ी है उसका प्रबंध किया रोजगार का अरविंद केजरीवाल जी ने। हालांकि इतनी अड़चने एलजी ये वो करता है, केंद्र सरकार काम नहीं करने देती। सो इन पर यकीन मत करना, जो ये खास तौर पे ये BJP वाले ये जुमलेबाज हैं, नए नए जुमले बनाते हैं भाई साहब। अभी मुझे पता चला है कि जो हॉस्टल हैं कॉलेजेस के, यूनिवर्सिटियों के, जहां बच्चे रहते हैं पढ़ाई करने वाले हमारे युवा, हॉस्टल की फीस पर, हॉस्टल की फीस पर भी बारह परसेंट जीएसटी लगाने जा रहे हैं। हॉस्टल की फीस पर बारह परसेंट जीएसटी, इसका मतलब कभी भी बोल सकते हैं मोदी जी एक नारा कि ना खुद पढ़े हैं ना किसी को पढ़ने देंगे, ना पढ़े हैं ना किसी को पढ़ने देंगे। भाई साहब कभी खुद खुद हॉस्टल में रहे हो तो पता चले। अब चौथी क्लास में तो होता नहीं हॉस्टल कि कैसे खर्चे पूरे होते हैं, कैसे फीसों के खर्चे पूरे होते हैं, कैसे मेस का बिल देते हैं, कभी रहे हो तो पता चले। तो ये भाई साहब हर रोज, मैंने तो पार्लियामेंट में बोल दिया था, पार्लियामेंट में मैंने बोल दिया था, सामने बैठे थे मेरे सामने, मैंने कहा पंद्रह लाख की रकम लिखता हूं तो कलम रुक जाती है, पंद्रह लाख की रकम लिखता हूं तो कलम रुक जाती है, काले धन के बारे में सोचता हूं तो स्याही सूख जाती है, हर बात ही जुमला निकली, अब तो ये भी शक है क्या चाय बनानी आती है। मुझे नहीं लगता चाय भी बनानी आती होगी, क्योंकि वो स्टेशन ही नहीं था वो तब उस समय। हद है यार, हद है, किसी बात पे तो आ जाओ, कोई तो सच बोल दो देश को। जो आता है BJP वाला जुमले जुमले। BJP वालों के साथ पता है कितना लोगों ने अब विश्वास कर लिया है इस बात का, BJP पर विश्वास कर लिया, ये झूठ ही बोल रहे होंगे।
BJP कुछ बड़े नेता दिल्ली से जा रहे थे शिमला के लिए कि शिमला घूम के आएंगे, गनमैन साथ में नहीं लेंगे, सिक्योरिटी सड़क पे लगाएंगे सिविल में। कितना अडॉप्ट कर लिया लोगों ने कि ये BJP वाले झूठी बोलते हैं। बस में निकले, अंबाला के बाद Punjab में एंटर हुए, बस से गड्ढे में पलट गई। वहां कोई किसान काम कर रहा था खेतों में, उसने बस के ऊपर मिट्टी डाल दी। तो सिक्योरिटी को चिंता हुई कि एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक बस नहीं पहुंची। सर्च करना शुरू किया, उसी किसान से पूछा, भाई साहब इस कलर की और इस नंबर की एक बस थी, देखी? कहता हाँ। कहाँ गई? कहता इस गड्ढे में पलट गई थी। कहता अब कहाँ गई? कहता मैंने ऊपर मिट्टी डाल दी। कहता इसका मतलब उसमें सभी जो नेता सवार थे सब मर गए थे। वो कह रहा सभी नहीं मरे थे, अभी 20-25 चिल्ला रहे थे हम अभी जिंदा हैं, हमें बाहर निकालो। मैंने सोचा BJP वाले हैं, झूठ ही बोल रहे होंगे, मिट्टी डालो। ये हैं लोग, ये भी यकीन नहीं करते कि ये जिंदा होंगे, ये झूठ बोल रहे होंगे। ये इतने झूठ बोले हैं इन्होंने। भाई साहब यही फर्क है आम आदमी पार्टी में और उनकी पार्टी में। हम लोग जो बोलते हैं भाई साहब सच बोलते हैं और करके दिखाते हैं। हमें हमारे नेशनल कन्वीनर ने बोला हुआ है, भगवंत 5 वादे करके 4 पूरे करोगे, लोग कहेंगे अभी कमी रहती है। 4 करके 5 पूरे कर दोगे, लोग कहते हैं ये तो सोचा भी नहीं था यार, उससे भी ज्यादा कर दो।